डियर स्टूडेंट्स, आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा द्वारा संचालित ज्ञानदूत 2.0 में आपका स्वागत है। मैं Dr. Ashish Garg, सह आचार्य रसायन विज्ञान, सेठ आर एन रुइया राजकीय महाविद्यालय रामगढ़ सीकर। आज हम B.Sc Part Third organic chemistry में Hetero cyclic Compounds का नेक्स्ट पार्ट हम देखेंगे कि किस तरह से पिरिडीन, बच्चों हमने इससे पहले वाले पार्ट में पिरिडीन के मेथड ऑफ सिंथेसिस, निर्माण की विधि एवं पिरिडीन की बेसिक नेचर, क्षारीय प्रकृति के बारे में डिटेल में अध्ययन किया था। यहां पर बच्चों हम पिरिडीन की रिएक्शंस के बारे में आज अध्ययन स्टार्ट करेंगे। देखिए, मैंने आपको बताया था कि किस तरह से पिरिडीन क्षारीय प्रकृति की होती है और यहां पर पिरिडीन में नाइट्रोजन पर उपस्थित ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, युग्म इलेक्ट्रॉन होता है, ये प्रोटॉन को तुरंत उपलब्ध हो जाता है और इसलिए पिरिडीन अम्लों के साथ क्रिया करके, this is the halo acid like HCl, HBr। Commonly we start from HF, HCl, HBr, HI, but commonly जब हम हेलो एसिड्स की बात करते हैं तो HCl और HBr की बात करते हैं। यहां पर पिरिडीन की रिएक्शन जब हेलो एसिड के साथ होती है, then यहां पर this proton comes here and formation of this pyridinium. बच्चों what we write here like this NH3 और हम लिखते क्या है यहां पर NH4, ammonia से ammonium. So what we write here, this is pyridinium halide, लवण का फॉर्मेशन होता है। हमने कोलतार प्रभाग से जब पढ़ा था तो मैंने आपको ये बताया था कि किस तरह से पिरिडीन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ सॉल्युबल सॉल्ट बनाता है। यहां पर ये इस तरह से This is the pyridinium hydrogen sulphate, एक सॉल्युबल सॉल्ट बनाता है जिसका कि हम डिस्टिलेशन करके पिरिडीन को प्राप्त, अ, एक ब्राउन कलर का ऑयली सब्सटेंस प्राप्त होता है जिसका कि हम डिस्टिलेशन करके पिरिडीन को प्राप्त करते हैं। तो बच्चों हमने देखा कि किस तरह से पिरिडीन हेलो एसिड के साथ रिएक्शन करता है। नाउ हम देखते हैं यहां पर पिरिडीन की reaction alkyl, you know, alkyl iodide के साथ, मिथाइल आयोडाइड के साथ, तो सेम रिएक्शन क्या होता है यहां पर, this is the, now this comes here, जैसे प्रोटॉन नाइट्रोजन को अप्रोच करता है उसी तरह से ये जो C H three plus it comes here and formation of pyridinium. बच्चों देखिए यहां लिखा है एन मिथाइल, नाइट्रोजन के ऊपर मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, so what we write here, N methyl pyridinium iodide, right. इसको बुक में ऐसे भी लिखा हुआ है वन मिथाइल, क्योंकि जब हम नंबरिंग करते हैं आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के हिसाब से तो हम नाइट्रोजन को एक नंबर देते हैं। Heteroatom due to higher electron negativity one two three four five six, तो this is the one methyl pyridinium iodide और एन मिथाइल पिरिडीनियम आयोडाइड। बच्चों देखिए यहां पर फॉर्मेशन क्या हो रहा है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट, जैसा मैंने आपको लिख के बताया था, अमोनिया से अमोनियम, एन एच थ्री से N H four plus, so the formation of here quaternary ammonium salt का। बच्चों ये जो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट होता है इसको ये वाला, this is one methyl pyridinium iodide, इसको जब 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे गर्म करते हैं तो यहां पर रीअरेंजमेंट, इसे हिंदी में कहते हैं, उम, पुनर्व्यवस्था, पुनर्विन्यास, राइट। तो रीअरेंजमेंट रिएक्शन होती है और ये जो सी एच थ्री होता है it moves either here और हियर, दो या चार स्थिति के ऊपर चला जाता है और यहां का हाइड्रोजन नाइट्रोजन के पास, you know, ये हाइड्रोजन यहां पर एच आई के फॉर्म में रिमूव होता है। तो हम क्या देखते हैं कि इस क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट को 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर गर्म करने पर यहां पर रीअरेंजमेंट रिएक्शन होती है और उसका नाम होता है हॉफमैन मॉर्टियस पुनर्विन्यास। This is M A R T I U S है ना, सो this is, Hindi में इसको मॉर्शियस लिखा हुआ है, this is like Martius, Hofmann Martius rearrangement reaction होती है। और ये methyl group either at two position और एट फोर पोजीशन, हम क्या लिखते हैं इसे, this is one two methyl pyridine और this is one two three four, right, this is four methyl, this is, मैंने लिखा नहीं है यहां पर, इसको आप मान के चलिए, this is four methyl pyridine, right, इसका फॉर्मेशन होता है। बच्चों यहां पर हम जब पिरिडीन का हेलोजन के साथ रिएक्शन कराते हैं, इसके साथ जब रिएक्शन कराते हैं तो द सेम रिएक्शन, राइट, होना कॉमनली हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, मैं इसके बारे में यहां पर बताऊंगा, लेकिन ये पिरिडीन की कुछ लीक से हटकर रिएक्शंस हैं कि यहां पर पिरिडीन हेलोजन के साथ निम्न प्रकार क्रियाएं करता है। एक बात मैं आपको और बता दूं कि ये पिरिडीन है और इस पिरिडीन का डाइपोल मोमेंट द्विध्रुव आघूर्ण होता है 2.3 डेबाई। बच्चों मैंने आपको बताया था कि किस तरह से पिरिडीन का बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है और ये बॉइलिंग पॉइंट हाई क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर डाइपोल मोमेंट होता है। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने इसको एक्सप्लेन किया था और ये बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इसकी है कि पिरिडीन ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक दोनों प्र, दोनों प्रकार की रिएक्शंस के अंदर एक अच्छे सॉल्वेंट का, विलायक का काम करता है। तो बच्चों ये जो यहां पर हम देख रहे हैं रिएक्शंस इसकी पिरिडीन की हेलोजन के साथ, this is due to nitrogen, और नाइट्रोजन की क्या होती है, हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, अधिक विद्युत ऋणता होती है। That's why dipole moment 2.3 debye. तो पिरिडीन की रिएक्शन जब ब्रोमीन के साथ होती है तो बच्चों यहां पर इस तरह से लाइक this इसका फॉर्मेशन होता है, हेटेरोसाइक्लिक फिशन होता है। Now this comes here and formation of N bromopyridinium bromide. This is N bromopyridinium, N bromopyridinium iodide. This is not iodide, this is bromide, this is wrong. <clears throat> इनका आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस तरह की मिस्टेक्स जब हम एग्जामिनेशन में कॉपी में करते हैं तो अक्सर हो जाती हैं and these are the silly mistakes, इनका आप विशेष रूप से ध्यान रखें। तो इस तरह से ब्रोमीन के साथ हम पिरिडीन की रिएक्शन को समझाते हैं। अब यहां पर हम नेक्स्ट रिएक्शन पिरिडीन का अपचयन। बच्चों बुक्स में ये रिडक्शन अलग-अलग रिएक्शंस में बताया हुआ है, मैंने इसको एक साथ यहां बता दिया है। देखिए यहां पर जब पिरिडीन का हम अलग-अलग प्रकार से एक दो तीन अपचयन करते हैं तो यहां पर पहले वाले में निकल कैटलिस्ट के साथ रिडक्शन करने पर this is the formation of hexahydro. बच्चों one two three four five six hexahydro piperidine का फॉर्मेशन होता है, right. And what we use here, we use nickel as a catalyst और सोडियम और इथाइल अल्कोहल हम उत्प्रेरक के रूप में, कैटलिस्ट के रूप में प्रयोग करते हैं। Then the formation of piperidine. यदि हम यहां पर sodium ammonia with ethyl alcohol, this is the Birch अपचयन। बच्चों ये B.Sc पार्ट फर्स्ट में alkyl halides, arenes and aromaticity एक चैप्टर है, उसके अंदर बर्च रिएक्शन आपने पढ़ा है और बर्च रिएक्शन बहुत ही महत्वपूर्ण रिएक्शन है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर भी आपने इसको पढ़ा है। और बर्च रिएक्शन में जो रिडक्शन होता है <clears throat> वो रिडक्शन होता है वन एंड फोर पोजीशन पर, राइट। तो देखिए यहां पर ये this is the important reaction, आप इसको ध्यान रखें क्योंकि, अ, पिरिडीन के अपचयन के बारे में मान लो एक डेढ़ नंबर का आपसे पूछ लेते हैं कि निम्न अभिक्रियाओं को समझाइए, पिरिडीन का अपचयन, पिरिडीन की, अ, अ, क्षारीय प्रकृति, तो इन सब रिएक्शंस को आपको इसमें बताना है। तो <clears throat> पिरिडीन की रिएक्शन जब हम सोडियम अमोनिया और इथाइल अल्कोहल के साथ कराते हैं तो बच्चों देखिए यहां पर वन फोर पोजीशन पर हाइड्रोजन जुड़ती है और मैंने यहां लिखा है वन फोर डाईहाइड्रोपायरिडीन का फॉर्मेशन होता है। पहले वाले में ये तीनों वन टू थ्री, राइट, ये तीनों डबल बॉन्ड्स खत्म, addition of hydrogen and formation of hexahydro, that is piperidine. Here one four. Now next one, we use lithium aluminium hydride as a reducing agent. अपचायक के रूप में लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हम यूज करते हैं। Then formation of one two डाईहाइड्रो पिरिडीन का फॉर्मेशन होता है। तो बच्चों ये रिडक्शन में भी ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है कि अलग-अलग परिस्थितियों में, कंडीशंस में पिरिडीन का अपचयन कराने पर अलग-अलग प्रकार से इसका अपचयन होता है। Now we start electrophilic substitution reaction. जैसा हम जानते हैं pyridine is a aromatic compound और electrophilic substitution reaction aromatic compounds का एक महत्वपूर्ण कैरेक्टर है। तो यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस, देखिए बच्चों क्या होता है कि पिरिडीन इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए निष्क्रिय होता है, इनएक्टिव होता है, राइट। पिरिडीन एक एरोमेटिक कंपाउंड है तो इसको रिएक्शंस देना चाहिए। अब ये इनएक्टिव क्यों होता है? This is due to this nitrogen atom. इस नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है तो ये क्या करता है, इस पाई डेंसिटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और ये अट्रैक्शन के कारण इस पिरिडीन रिंग को इलेक्ट्रोफाइल से रिएक्शन के लिए, बच्चों this is the electrophile, right. और ये इलेक्ट्रोफाइल कैसा होता है? This is electron deficient, electron loving, electron न्यून, सो that यहां पर इस रिंग में इलेक्ट्रॉन्स की प्रचुरता नहीं होती है due to higher electronegativity of this nitrogen atom, right. हम देखते हैं कि पिरिडीन इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए इनएक्टिव होता है, नंबर वन। नंबर दो, तो यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस अगर, अगर नहीं होती है रिएक्शंस पिरिडीन की, जब इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस होती हैं तो वहां पर हमें जो कंडीशंस होती हैं वो हमें प्रबल तीव्र परिस्थितियां, स्ट्रॉन्ग कंडीशंस के अंदर इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस होती हैं। <clears throat> बेसिकली इस <coughs> basically this is the electron rich species, इसको इसको इलेक्ट्रॉन देने हैं, this is the electron न्यून स्पीसीज, राइट। लेकिन यहां पर एक एलिमेंट कैसा होता है, कंजूस, माइजर, इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये इलेक्ट्रॉन देने के लिए इसको मना करता है, सो that reactions यहां पर तीव्र परिस्थितियों में रिएक्शन होती है। तो ये मैंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिखा है। और बच्चों देखिए इसके आगे थोड़ा स्पेस नहीं थी, मैंने एक एरो लगाया है और इस एरो से यहां पर कंटिन्यू किया है इसको, यानी उसके बाद वाला मैटर यहां पर लिखा है, थोड़ा स्पेस की कमी थी। पिरिडीन में इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन वलय, nitrogen atom, this is the electronegative nitrogen atom की उपस्थिति होने के कारण माइनस आई इफेक्ट, नेगेटिव प्रेरण प्रभाव होता है और ये जो पिरिडीन वलय होती है उसमें इलेक्ट्रॉन घनत्व को कम करता है, राइट। और बच्चों देखिए परिणाम स्वरूप क्या होता है कि ये इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन के लिए इनएक्टिव हो जाता है। This you know परिणामतः इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए हम इसकी कर देते हैं आगे, इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए पिरिडीन इनएक्टिव हो जाता है एवं इन रिएक्शंस के लिए स्ट्रॉन्ग कंडीशंस, तीव्र परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। So this is the one reason कि why, uh, pyridine is inactive towards the electrophilic substitution reactions. Now the second one, and this is the important one, कि पिरिडीन के नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। हमने शुरू से बताया है कि पिरिडीन में बेसिसिटी की बात करते हैं पिरिडीन की, कि lone pair of electron pyridine के नाइट्रोजन पर उपस्थित होता है और ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है पिरिडीन के नाइट्रोजन पर, ये आसानी से H plus को उपलब्ध होता है। बेसिक इन नेचर, हम इसको पढ़ते आ रहे हैं। अतः इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए जब प्रबल अम्ल डाला जाता है तो बच्चों देखिए यहां पर नाइट्रोजन एटम पर प्रोटोनेशन हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि ये जो रिएक्शन हम पढ़ते हैं ना इसकी इस तरह की, अ, ये रिएक्शन, और हम अगर इसकी रिएक्शन को बताना चाहें, suppose R C L with A L C L three B F three, this is no reaction, right. और जब भी हम एरोमेटिक कंपाउंड्स पढ़ते हैं तो एरोमेटिक कंपाउंड्स में this is the Friedel Craft reaction, ये नहीं होती है। और फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शंस मैं समझता हूं कि हमने <clears throat> मोर देन 90% कंपाउंड्स जो हैं जो कि एरोमेटिसिटी शो करते हैं उनमें फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन को पढ़ा है, राइट। तो बच्चों यहां पर पिरिडीन फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता, दिस इज द रीजन। जैसे मैंने आपसे कहा इनएक्टिव हो जाता है क्योंकि यहां पर नाइट्रोजन इसके ऊपर युग्म इलेक्ट्रॉन होता है और ये आसानी से H plus को उपलब्ध हो जाता है। अतः इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन के लिए जब प्रबल अम्ल डाला जाता है बच्चों, you know these act as a Lewis acids, A L C L three, B F three in the Friedel Craft reaction, electron न्यून होते हैं तो नाइट्रोजन का प्रोटोनेशन हो जाता है और इस प्रकार, प्रोटोनेशन से मतलब है this comes here, electron deficient compound, electron न्यून होता है एंड this comes here, यहां पर इसके साथ रिएक्शन हो जाती है। और बच्चों यहां पर <clears throat> इसका जब प्रोटोनेशन हो गया या फिर इसके साथ लुईस एसिड जो कि कैटलिस्ट के फॉर्म में हमने डाला है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में या किसी भी इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन में, राइट, हम जब रिएक्शन कराते हैं तो यहां पर ये क्या बना लेता है, it forms nitrogen का धनावेश इस तरह से। जैसे हम इस रिएक्शन की बात करते हैं तो यहां पर इसका धनावेशित होने का मतलब क्या हो गया, देखिए पहले से ही क्या हो रहा है, नाइट्रोजन is more electronegative, तो ये क्या करता है, इस पाई डेंसिटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और इस रिंग को इलेक्ट्रॉन न्यून करता है, जिसकी वजह से ये रिएक्शन नहीं हो रही है, राइट। और सेकंड इंपॉर्टेंट रीजन क्या है कि जब हम इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस पढ़ते हैं तो ये जो लुईस एसिड्स हैं ये जब हम रिएक्शन के लिए डालते हैं तो ये इसके साथ रिएक्शन करते हैं। जब इसके साथ रिएक्शन करते हैं तो क्या फॉर्मेशन होता है यहां पर, इस तरह से फॉर्मेशन ऑफ धनायन, इस तरह से फॉर्मेशन होता है, राइट। और नाइट्रोजन जो कि पहले से ही इसकी electron, you know electron density को कम कर रहा है, वो धनावेशित होने के कारण इस रिंग को बिल्कुल इनएक्टिव कर देता है। यानी धनावेशित होने से क्या होगा, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग पावर और इंक्रीज हो जाएगी। तो this is the second reason होने से उसकी इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने की प्रवृत्ति बढ़ जाती है। तो बच्चों यहां पर क्या होता है, यदि इसके ऊपर ये ऐड होता है लाइक this, तो यहां पर ये रिंग पूरी तरह से इनएक्टिव हो जाती है। पहले से ही नाइट्रोजन था जो कि ज्यादा विद्युत ऋणी था और इस रिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम करता है, लेकिन जब हम इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन कराते हैं और उसके अंदर कोई we use you know electric कोई स्ट्रॉन्ग एसिड डालते हैं, राइट, या फिर हम कोई कैटलिस्ट डालते हैं, तो ये कैटलिस्ट इसके साथ रिएक्शन करता है। तो बच्चों पहले से ही वो वाली बात हो गई कि एक तो करेला और एक नीम चढ़ा हुआ, नाइट्रोजन ऑलरेडी इस रिंग को इनएक्टिव कर रहा है और यहां पर इसके साथ रिएक्शन करके ये धनावेशित हो जाता है, तो और इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिव हो जाता है और इस पिरिडीन रिंग को इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के लिए इनएक्टिव कर देता है, राइट। बच्चों हम नेक्स्ट सेशन के अंदर जैसा मैंने यहां पर लिखा है कि तीव्र परिस्थितियों में होती है रिएक्शन, मैंने लिखा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं कि पिरिडीन की इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन तीव्र परिस्थितियों में होती है। तो हम देखेंगे कि पिरिडीन में जब इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन होती है तो कहां पर होगी, आइदर टू थ्री फोर फाइव कहां पर रिएक्शन होगी, और हम पिरिडीन की वेरियस इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस के बारे में अध्ययन करेंगे, राइट। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पिरिडीन की फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं होती है ड्यू टू <clears throat> दिस नाइट्रोजन, और इसके बारे में मैं काफी डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। So that's all in this session, thank you.